Good morning students last class में हम लोगों ने नेचुरल फाइबर के बारे में पढ़ा था, जो कॉटन और jute. तो जिसमें से कॉटन हम लोग पढ़ चुके थे, आज की क्लास में हम लोग jute के बारे में डिस्कस करेंगे। तो jute भी एक तरीके का नेचुरल फाइबर है और इससे भी तरह तरह के कपड़े बनाए जाते हैं, कारपेट्स बनाए जाते हैं। Jute जो है उसको गोल्डन फाइबर भी बोला जाता है। गोल्डन फाइबर इसलिए बोला जाता है क्योंकि ये सुनहले कलर का होता है। कॉटन के बाद ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट नेचुरल फाइबर है। इसको ग्रो करने के लिए बहुत ज़्यादा टेम्परेचर, हाई टेम्परेचर की ज़रूरत पड़ती है और रेनफॉल भी ज़्यादा चाहिए होता है, यानी बारिश भी ज़्यादा चाहिए होता है और टेम्परेचर यानी कि जो गर्मी है, गर्म मौसम चाहिए होता है इसके ग्रोथ के लिए। और ये ग्रो होता है एल्यूवियल सॉइल में। सॉइल का एक टाइप है जिसका नाम है एल्यूवियल। एल्यूवियल सॉइल जो है वो इसके लिए बेस्ट सुटेबल कंडीशन होता है, सॉइल होता है कल्टीवेशन के लिए, यानी इसके ग्रोथ के लिए। इसकी जो पैदावार होती है वो एल्यूवियल सॉइल में बहुत अच्छे तरीके से होती है। Next, India is the largest producer of jute. हमारा देश जो भारत है वो jute का एक बहुत ही बड़ा प्रोड्यूसर है। पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा jute जो प्रोड्यूस होता है वो इंडिया में ही होता है। नेक्स्ट हम लोग पढ़ेंगे कि इससे रस्सी कैसे बनाते हैं, रस्सी या धागा किस प्रकार से बनाते हैं, उसको बनाने का एक पूरा प्रोसेस है, तो उस पूरे प्रोसेस को हम लोग अभी डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट है process of obtaining yarn from jute fibre, यानी कि जो हमें jute प्लांट से, jute प्लांट से हमें जो ऑब्टेन होता है jute, उसका यार्न बनाते हैं। यार्न मतलब धागा। अब वो कैसे बनाते हैं उसका पूरा प्रोसेस है ये। सबसे पहले जो हार्वेस्टेड स्टॉक्स ऑफ jute है, हार्वेस्टेड मतलब जिसको कि काट लिया गया, पेड़ों में से उसके स्टॉक्स को काट लिया गया। काटने के बाद उसको क्या करते हैं, सोक्ड इन वाटर, पानी में भिगा देते हैं। पानी में भिगाने के कारण वो कुछ दिन तक उसको पानी में भिगा के छोड़ देते हैं और पानी में वो क्या होता है, धीरे धीरे सड़ने लगता है, जिसको बोलते हैं रॉटिंग। रॉटिंग मतलब सड़ना, वो सड़ने लगता है, ठीक है। उससे क्या होता है कि सड़ते सड़ते वो हो जाता है सॉफ्ट। सॉफ्ट होने से उसके बीच में जो बॉन्ड्स होते हैं, जो भी आपस में बंधे हुए होते हैं, टाइटली पैक्ड होते हैं, उसके सारे स्ट्रैंड्स वो हो जाते हैं वीक और वो हो जाते हैं, खुलने लगते हैं। वो सॉफ्ट हो जाते हैं, सॉफ्ट होने के बाद वीक होते हैं, वीक होने के बाद वो धागे उसके अलग-अलग होने लगते हैं। इसीलिए, इसीलिए उसको पानी में भिगा के रखते हैं दो तीन दिनों तक। फिर जब वो वीक हो जाते हैं, सॉफ्ट हो जाते हैं, तो उसके जो फाइबर्स हैं वो सेपरेट होने लगते हैं, वो अलग-अलग, उसके धागे अलग-अलग निकलने लगते हैं।
उसके बाद जो वो धागा होता है, उसको ट्विस्ट किया जाता है। ट्विस्ट मतलब ऐसे करके मोड़ देते हैं, ट्विस्टिंग करते हैं। उसका ट्विस्ट करते करते उसको एक धागा लिए, उसको पकड़ के दूसरे धागे में ट्विस्ट किया, वैसे करते करते क्या होता है, वो एक धागे का रूप ले लेता है और उसको एक स्पिनिंग व्हील में लपेट लेते हैं। इसीलिए इसका नाम भी है जो है स्पिनिंग पड़ गया है, क्योंकि उस धागे को बनाने का प्रोसेस में एक स्पिनिंग व्हील यूज़ होता है, इसीलिए इसका नाम भी स्पिनिंग रख दिया है। तो ये था पूरा प्रोसेस। एक बार समअप कर लेते हैं। सबसे पहले Jute प्लांट में से उसके स्टॉक्स को क्या काट लेते हैं। काटने के बाद उसको ले आके पानी में डुबा देते हैं। कुछ दिनों तक वो पानी में डूबा रहता है और पानी को सोक करता है, पानी को एब्जॉर्ब कर लेता है। एब्जॉर्ब करता है और कुछ दिन तक उसी में पड़े रहने के कारण वो धीरे धीरे सड़ने लगता है। सड़ने के कारण वो क्या होता है कि सॉफ्ट हो जाता है, मतलब बहुत मुलायम हो जाता है। मुलायम होता है और उसके जो स्ट्रैंड्स होते हैं, जो सारे धागे एक में चिपके होते हैं उसके, वो खुलने लगते हैं। तो अलग अलग वो सेपरेट हो जाता है, उसका फाइबर जो है वो अलग हो जाता है। जब वो अलग हो जाता है तो सारे अलग अलग जो उसके स्ट्रैंड्स हैं उसको ट्विस्ट करते हैं, एक स्ट्रैंड को दूसरे स्ट्रैंड के साथ ट्विस्ट करते हैं, ट्विस्ट करके एक लंबा धागा बनाते हैं। और उस ट्विस्टिंग के प्रोसेस को करने के लिए एक स्पिनिंग व्हील की ज़रूरत पड़ती है। इसीलिए इस प्रोसेस का नाम है स्पिनिंग। स्पिनिंग व्हील की सहायता से हम उसको ट्विस्ट करते हैं, ट्विस्ट करके धागे के फॉर्म में बना देते हैं। धागा यानी यार्न, तो उससे बन जाता है धागा। और फिर उस धागे से चाहे जो भी बना लें, चाहे कारपेट बना लें, चाहे कुछ कपड़ा बना लें, या कोई और अदर ऑब्जेक्ट बना सकते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है properties ऑफ Jute. तो Jute के कुछ properties हैं, जैसे कि ये गोल्डन कलर का होता है, सुनहले कलर का, और सिल्की होता है, बहुत ज़्यादा सिल्कीनेस होती है, और शाइनिंग भी होता है, बहुत ज़्यादा शाइन करता रहता है। तो ये थी इसकी फिजिकल properties. और नेक्स्ट है बायोडिग्रेडेबल और रिसाइकलेबल होता है। बायोडिग्रेडेबल का मतलब कि ये बायोलॉजिकल एक्शन के द्वारा ये डिकम्पोज हो सकता है। बायोलॉजिकल एक्शन जैसे कि बैक्टीरिया, बैक्टीरिया जो है इसको खा के ख़त्म कर सकते हैं। अगर इसको ज़मीन में गाड़ दें तो कुछ दिनों के बाद ये मिट्टी में मिल जाएगा, डिकम्पोज हो जाएगा फुली। और रिसाइकलेबल होता ही है, यानी कि दोबारा से इसको हम दूसरे प्रोडक्ट्स में बना सक, दूसरे प्रोडक्ट्स इससे बना सकते हैं, रिसाइकिल कर सकते हैं इसको। थर्ड है कोर्स फाइबर। कोर्स फाइबर का मतलब होता है, एक होता है फाइन फाइबर, एक होता है कोर्स फाइबर। तो फाइन का उल्टा है कोर्स। फाइन मतलब होता है बहुत बारीक, बारीक होता है मतलब कि बहुत महीन, और कोर्स होता है इसका जस्ट अपोजिट। कोर्स मतलब होता है मोटा। तो फाइबर्स आप लोगों ने देखा होगा, कपड़े, कुछ कपड़े आप लोगों ने देखे होंगे कि उसके जो फाइबर्स होते हैं उसके बहुत महीन सिलाई होती है उसकी, कुछ इस तरीके से होता है।
ये क्या है, इसके जो छोटे छोटे जो ये आपका जो सिलाई हुआ है ये दिखेगा, बहुत छोटा छोटा दिखेगा। लेकिन अगर, अगर कोर्स कपड़ा देखें, कोर्स फाइबर मतलब तो कुछ इस तरीके से होगा, इतना बड़ा बड़ा इसका सिलाई रहेगा। तो कोर्स फाइबर होता है। इसका जो भी कपड़े बनते हैं उन वो बहुत मोटे मोटे रहते हैं। Jute के कपड़े अगर आपके घर में होगा तो उसको देखेंगे तो वो पूरा दिखेगा, इसका स्क्वायर छोटा छोटा जो है ना वो दिखने दिखेगा। इसके बाद पॉइंट आता है it breaks easily, मतलब ये जल्दी इसके फाइबर जो है वो जल्दी टूट जाते हैं क्योंकि ये थोड़ा कमज़ोर होता है, इसके जो धागे होते हैं वो थोड़े कमज़ोर होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है बोथ लस्चर एंड मैट। इसका जो अपीयरेंस है देखने में ये लस्चरस भी होता है। हाई क्वालिटी जो फाइबर्स होते हैं, हाई क्वालिटी मतलब जो अच्छे क्वालिटी होते हैं वो लस्चरस होते हैं। लस्चर मतलब होता है शाइन करता है। नेक्स्ट जो है, जो लो क्वालिटी के फाइबर्स होते हैं वो मैट फिनिश होता है। मैट मतलब कि शाइनिंग नहीं होता, जिसमें शाइनिंग ना हो, बिल्कुल रफ टाइप से दिख, दिखने वाला, उसको बोलते हैं मैट। तो ये शाइनिंग भी होता है और मैट भी होता है। क्यों? क्योंकि जो अच्छा क्वालिटी है वो लस्टरस होता है यानी शाइनिंग करता हुआ, और जो ख़राब क्वालिटी होता है वो मैट फिनिश का होता है यानी शाइन नहीं करता है। नेक्स्ट टॉपिक है यूजेस ऑफ Jute. तो Jute का यूज होता है इन मेकिंग सैक्स। सैक्स मतलब होता है बोरा। आप लोगों ने देखा होगा <clears throat> जो बड़े बड़े बोरे होते हैं, चीनी के बोरे, वो उनको बनाने के लिए Jute का यूज़ किया जाता है। ब्राउन कलर का बोरा होता है ना, वो सैक मतलब Jute का ही बना होता है। और इसका यूज़ करते हैं कर्टेन्स बनाने में, chair coverings and carpets. Curtain मतलब पर्दा, पर्दे भी बनते हैं इसके। चेयर कवरिंग्स, जो चेयर के ऊपर से जो कवर लगाते हैं ना, ताकि <clears throat> उसका जो गद्दा है वो गंदा ना हो, उसको डर्ट से बचाने के लिए उस पर कवर करते हैं, वो भी बनाते हैं Jute का। और कारपेट्स जो कालीन होता है उसमें भी Jute का यूज़ होता है। तो ये था Jute के बारे में सारा इन्फॉर्मेशन, इसको आप लोग लर्न करेंगे।